आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं मालपुआ। राधाष्टमी आ गई है, मालपुआ हम बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी सा रसदार मालपुआ बनके रेडी होने वाला है। तो चलिए इसे हम बनाते हैं।
तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे मैंने एक जार ले लिया है जिसमें मैं डालूंगी थ्री बाई फोर्थ कप मैदा। ऑल पर्पज़ फ्लोर है, आप चाहो तो यहाँ पे Wheat flour भी डाल सकते हो। और यहाँ पे अब हम डालेंगे सूजी। तो वन बाई फोर्थ कप मैं सूजी डाल रही हूँ जिसे काफ़ी क्रिस्पी बाहर से बनेंगे हमारे मालपुआ। अब वन बाई फोर्थ कप हम डालेंगे यहाँ पे मिल्क पाउडर। काफ़ी मुंह में घुल जाएंगे मिल्क पाउडर डालने से। साथ में यहाँ पे मैंने डाला वन बाई फोर्थ कप दही। अब वन कप हम डाल रहे हैं यहाँ पे दूध। तो टोटल डेढ़ कप दूध यूज़ करेंगे हम यहाँ पे, one cup and half cup. तो देखिए इसे अब हम पहले चला लेंगे इस तरह से। तो देखिए मैंने चला लिया ना, बहुत अच्छी से थर्टी सेकेंड के लिए मैंने इसे चलाया। अच्छा सा बैटर बन के, स्मूथ बैटर बन के रेडी हो गया विदाउट लम्स। देखिए कितनी अच्छी से गिर रहा है इसमें। ऐसा ही बैटर हमें बनाना था। मिक्सर ग्राइंडर में चला लेने से सभी अच्छी से मिक्स हो जाते हैं। अब देखिए हाफ कप मैंने दूध लिया हुआ है जो मैंने जार में डाल दिया। जो बाकी जो बचा हुआ था बैटर वो भी इसमें निकल गया। और टोटल यहाँ पे वन एंड हाफ कप हमने दूध यूज़ किया है, क्योंकि यहाँ पे देखिए हमने डाला है सूजी और सूजी बहुत ज़्यादा पानी पीती है, तो ध्यान रखना होगा। थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म पे पहले हम बनाएंगे, जिससे सूजी जब पानी पी लेगी तो इसे हम आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। और यहाँ पे देखिए मैंने सौंफ लिया हुआ है वन चम्मच, वो सौंफ हम डाल देंगे। साथ में डालेंगे थोड़े से हम यहाँ पे गोलकी के दाने और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आपके पास केला हो घर में तो आप केला भी डाल सकते हो, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। यहाँ पे देखिए मैंने एक पेन ले लिया है जिसमें मैंने डाल दिए एक कप चीनी। आपके घर में जो भी कप उस मेज़र से आप डाल सकते हैं। और एक कप डाल देंगे पानी। दोनों इक्वल पार्ट्स में हम डाल रहे हैं क्योंकि इसमें हमें कोई तार वगैरह नहीं देखना है, बस थोड़ा सा चपचपना हाथ में लगा के हम देखेंगे, हो जाना चाहिए। उसी तरह से ये देखा जाता है। और इसी मेथड में इसे करेंगे तो देखिए यहाँ पे हमने इसे हमारा पानी खोलने लग गया है। मैंने यहाँ पे थोड़े से केसर के कुछ धागे डाल दिए हैं जिससे काफ़ी अच्छा कलर और फ्लेवर आ जाएगा। तो फिर अब हम इसमें डाल देंगे दो कुटी हुई इलायची, और आप चाहो तो इलायची पाउडर भी यहाँ पे वन बाई फोर टीस्पून डाल सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम बॉयल आने देंगे जब तक फिर मैं आपको चेक करके दिखाऊंगी किस तरह से चेक करना है। तो लगभग तीन से चार मिनट हो जाते हैं। मैंने फ्लेम को लगभग मीडियम हाई फ्लेम में रखा हुआ है और इसमें हमें आपको चेक करके दिखाऊंगी, आपको समझ में आ जाएगा कितना हमें चाशनी को बना के रखना है। तो देखिए काफ़ी अच्छा कलर आ गया है केसर का, और इलायची हमने डाला था इससे फ्लेवर भी काफ़ी अच्छा आ गया है, केसर से फ्लेवर भी आया है। तो फिर इसे अब हम चेक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ, चूँकि इस तरह से देखिए काफ़ी गाढ़ा हो चुका है, इस तरह से चप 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 अंगुली दोनों अंगुली का आपस में चिपकने लग गई है। तो इसी तरह हमें इसे देखना था। अब हम आएंगी, अब एक कढ़ाई में देखिए मैंने ले लिया है शुद्ध घी, मैंने लिया हुआ है। चूँकि हम माँ का भोग लगा रहे हैं तो शुद्ध घी को हम मेल्ट करेंगे, गर्म करेंगे पहले। और हमारा तेल गर्म हो चुका है, इसे ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बस हल्का गर्म करना है तेल को। अब इसमें हमने बैटर को डाल दिया है।
एक ही चम्मच के नाप से हम एक एक चम्मच निकालेंगे और डालेंगे तो इसे एक ही साइज़ का हमारा मालपुआ बनके रेडी होगा। तो इस तरह से देखिए, इसे हम डालते जाएँगे और मैंने पहले भी बताया ज़्यादा हाई फ्लेम में नहीं करना है, हल्का तेल गर्म होना चाहिए। उसके बाद इस मेथड में इसे हम सारे मालपुओं को फ्राई कर लेंगे। तो आगे से क्रिस्पी अंदर से मुँह में घुल जाने वाले मालपुए बनके रेडी होंगे। क्योंकि हमने सूजी डाला तो वो ऊपर में क्रिस्पी करेगा, हमने यहाँ पे दही डाला, साथ में हमने यहाँ पे मिल्क पाउडर डाला, जिससे क्या होगा कि हमारे जो मालपुए हैं मिल्क पाउडर की वजह से, दही की वजह से एकदम सॉफ्ट होंगे अंदर से और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मावा फ्लेवर वाले के हमारे मालपुआ बनके रेडी हो जाएँगे। तो देखिए हमारे मालपुआ बनके तैयार है, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। फिर से मैंने उसी टी उसी चम्मच से उसी सेप मैंने उतना ही घोल लिया और इसमें कढ़ाई में डाल दिया। एक ही एक ही साइज़ का हमारा मालपुआ बनके रेडी हो रहा है। ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट, मुँह में घुल जाने वाले। तो ये मालपुए भगवान को भोग लगाने के लिए, माँ को भोग लगाने के लिए तैयार है। इसे हम प्लेट में डाल देंगे और इस तरह से जितने भी मालपुए हैं, जितना भी बैटर है, हम सबके मालपुए बना के रेडी कर लेंगे।
तो देखिए ये अभी हम इसे भी कर लेंगे और उसके बाद हम सभी मालपुओं को जो हमने जो चाशनी बनाई थी ना, उस चाशनी में हमें उसे डालना है और अच्छे से डाल के भिगो के पाँच मिनट के लिए हम छोड़ देंगे इस तरह से। तो काफ़ी मुँह में घुल जाने वाले रसदार हमारे मालपुए बन के रेडी हो जाएँगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने चाशनी ले ली है। ध्यान रखना है चाशनी हल्की गर्म रहनी चाहिए, एकदम ठंडी चाशनी मत लीजिएगा वरना उसमें चाशनी का रस हमारे पुए में नहीं जाएँगे। तो ज़रूरी है कि चाशनी हल्की सुसुम गर्म हो, उसके बाद ही मालपुए डालें, ठंडी चाशनी में ना डालें। अगर ठंडी हो जाती है तो चाशनी को आप गर्म कर लें। तो इस तरह से देखिए पाँच पाँच मिनट के लिए डाल के हम छोड़ देंगे, जिससे काफ़ी अच्छी से चाशनी को मालपुए पी जाएँगे और काफ़ी रसदार चाशनी हमारे मालपुए बन के रेडी हो जाएँगे। तो इस तरह से हम सभी को डालेंगे और सभी में हम चाशनी में डाल के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद फिर सभी को हम उसके बाद निकाल लेंगे। तो काफ़ी रसदार और मुंह में घुल जाने वाले चाश मालपुए बन के रेडी हो जा रहे हैं हमारे। तो मैंने सभी को कर लिया, इसे भी मैं निकाल लूँगी। अब एक एक करके हम सभी को प्लेट में निकालते भी जाएंगे, फिर अच्छे से प्लेट में इसे हम सर्व करेंगे। तो याद रहे चाशनी हल्की गर्म रहनी चाहिए। तो देखिए हमारे मालपुए बनके तैयार है। हमने सभी मालपुए को चाशनी में डुबो लिया है। काफ़ी अच्छे मालपुए, सॉफ्ट रसदार मालपुए बनके तैयार हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी।